जय माता दी दोस्तों, आप सभी ने सुना होगा कि शरद पूर्णिमा के दिन खीर बनाने और खीर को चंद्रमा की रोशनी में रखने की मान्यता है। तो आखिर शरद पूर्णिमा पर खीर खाने के पीछे क्या है खास वजह? आइए जानते हैं इस चांदनी रात का रहस्य आज की इस वीडियो में। अश्विनी माह का आखिरी दिन बहुत ही खास है। इस दिन साल की सबसे बड़ी पूर्णिमा यानी शरद पूर्णिमा का पर्व मनाया जाता है। शरद पूर्णिमा को रास पूर्णिमा और कोजागरी पूर्णिमा भी कहा जाता है, क्योंकि इस दिन श्री कृष्ण ने गोपियों संग महारास रचाया था। कहते हैं कि शरद पूर्णिमा की रात चंद्रमा धरती के बहुत करीब होता है। इस दिन मध्य रात्रि में माँ लक्ष्मी पृथ्वी पर भ्रमण कर अपने भक्तों के दुख तकलीफ दूर करती हैं। धन दौलत लाभ के लिए ये दिन बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। साथ ही रात में खुले आसमान के नीचे खीर रखने का भी विधान है। तो आइए शुरू करते हैं हम आज की इस वीडियो को और जान लेते हैं शरद पूर्णिमा पर खीर का महत्व क्या है। शरद पूर्णिमा की रात चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं से पूरा होकर अमृत की वर्षा करता है। श्रीमद् भागवत पुराण के अनुसार चंद्रमा को औषधि का देवता माना जाता है। वहीं चंद्रमा की सोलह कलाएं हैं अमृत, विचार, पूर्णता अर्थात कर्मशीलता, तेज, विद्या, शांति, प्रकाश, कीर्ति, स्वस्थता, इच्छा पूर्ति, सुख, प्रेम, सौंदर्य, प्रकाश, धन और स्वस्थित्व। इन सोलह कलाओं से पूरा होकर चंद्रमा शरद पूर्णिमा की रात अमृत की वर्षा करता है। चांद की रोशनी स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभकारी मानी गई है, इसीलिए शरद पूर्णिमा की रात खुले आसमान के नीचे चावल और दूध से बनी खीर रखी जाती है, जिससे चंद्रमा की किरणें खीर पर पड़ती हैं और इसका सेवन करने से औषधीय गुण प्राप्त होते हैं। शरद पूर्णिमा पर चांदी के बर्तन में खीर रखकर फिर उसका सेवन करने से रोग प्रतिरोधक क्षमता दोगुनी हो जाती है और समस्त रोगों का नाश होता है। चांदी के बर्तन में सेवन करने के पीछे भी वैज्ञानिक कारण है। रिसर्च के अनुसार चांदी में प्रतिरोधक क्षमता अधिक होती है, जिससे विषाणु दूर रहते हैं। यह खीर अमृत के समान मानी जाती है। मान्यता है कि शरद पूर्णिमा की खीर सेवन करने से पुण्योर्वन शक्ति प्राप्त होती है। शरद पूर्णिमा पर रात में दस से बारह बजे के बीच चंद्रमा का प्रभाव अधिक रहता है। इस समय चंद्र दर्शन जरूर करना चाहिए। कहते हैं कि इस समय जिस पर चंद्रमा की किरणें पड़ती हैं उसके नेत्र संबंधित समस्या, दमा, रोग जैसी बीमारियां भी खत्म हो जाती हैं।
कोजागरी पूर्णिमा पर खीर खाना इस बात का प्रतीक है कि अब शीत ऋतु का आगमन हो चुका है। ऐसे में गर्म पदार्थ का सेवन करने से स्वास्थ्य लाभ मिलेगा। मौसम में ठंडक घुलने के बाद गर्म चीज का सेवन करने से शरीर में ऊर्जा बनी रहती है।
तो दोस्तों, अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही हिंदू धर्म से जुड़े तथ्य और उनके कारण जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले सभी वीडियोस आप तक पहुंचते रहें।